आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे को नई वीडियो में। तो आज हम बात कर लेते हैं इस वाले प्लाट में जो अपन ने हर्बिसाइड का उपयोग किया था। वैसे ये वाला जो प्लाट है इसमें अपन ने जी डब्ल्यू पाँच सौ तेरह गेहूँ लगा कर रखा है। अब अपन ने इसमें जो 24 नवंबर को हर्बिसाइड का उपयोग किया था, आज अगर बात करें तो 29 नवंबर है, शाम का टाइम है। इसको ओवरऑल अगर दिनों की बात करें तो लगभग पाँच दिन पूरे कंप्लीट हो चुके हैं। तो इसमें अगर बात की जाए कि किस प्रकार से इसका रिजल्ट रहा, कौन-कौन सा घास मरा है, कौन-कौन सा घास बचा है, गेहूं के ऊपर क्या साइड इफ़ेक्ट रहा, इसके बारे में पूरा डिटेल से अगर बात करेंगे। सबसे पहले मैं आप सभी को बताना चाहूँगा, अभी फ़िलहाल की कंडीशन में शायद मेरे साथ ऐसा हो रहा है या फिर आपके साथ भी ऐसा हो रहा है, इसके बारे में पहले कमेंट करके ज़रूर बताना। क्योंकि अगर इस कंडीशन में देखा जाए तो अगर आपकी फसल छोटी है तो इस कंडीशन में क्या है, वैसे अगर देखा जाए तो गेहूं में या फिर सोयाबीन में, उसके बाद फिर चने में अगर देखा जाए तो इस कंडीशन में लगभग 100 लीटर पानी प्रति एकड़ के हिसाब से डलना चाहिए। लेकिन हमारे साथ क्या कंडीशन हुई है, लगभग 60 से 70 लीटर पानी में ही पूरा एक एकड़ ख़त्म हो चुका है। तो सबसे पहले आपको एक विशेष रूप से चीज़ ध्यान में रखनी है, अगर आप हर्बिसाइड का उपयोग कर रहे हैं तो पहले आपको सिर्फ एक एकड़ का घोल बनाना है और उसमें आपको ये अनुमान लगा लेना है कि एक एकड़ में लगभग कितना पानी डल रहा है। उस हिसाब से फिर आपका जो घोल है या फिर जो आप हर्बिसाइड उपयोग में लेना चाह रहे हैं उस हर्बिसाइड का उपयोग, उपयोग कर सकते हैं। इसके बाद हम बात करें, हमारे अलग-अलग खेत के हिस्से में देखते हैं कि क्या रिजल्ट रहा। तो सबसे पहले हम बात करेंगे सरसों की। तो देखिए सरसों की ये कंडीशन है कि ये गल चुका है, थोड़ा सा मैं पास से दिखा देता हूँ। इसको अगर बात करें तो पाँच दिन हो चुके हैं। पाँच दिनों के बाद आप देखोगे इसकी कंडीशन, ये कंडीशन है। उसके साथ में ये जो घास है ये भी लगभग लगभग ख़त्म हो रहा है, लेकिन फिर भी मुझे ऐसा लग रहा है कि ये रिटर्न हो सकता है। अगर बड़ी दूधी की बात करें तो ये वाली जो दूधी है इसको हल्का सा बुखार आया है, लेकिन मुझे ऐसा लग नहीं रहा है कि ये पूरा हंड्रेड परसेंट तक कंट्रोल हो जाए। वैसे अभी चार से पाँच दिन हुए हैं तो इसमें अपन अनुमान भी नहीं लगा सकते कि इसमें क्या होगा, क्या रिजल्ट रहेगा। और उसके साथ में बोखना भी, बोखना इस समय कहाँ से उग जाता है यार, लेकिन खैर इसकी कंडीशन भी पूरी ख़त्म हो चुकी है। इस समय तो वैसे ही निकलता नहीं है, शायद हो सकता है कि थोड़ा बहुत बच गया हो। अभी देखिए दूधी की अगर बात करें तो इस पर कहीं से कहीं तक कोई ऐसा साइड इफ़ेक्ट दिखा ही नहीं कि ये मतलब मर जाएगा, क्योंकि ये जो बड़ी दूधी है इस पर अभी तक ऐसा कुछ लगा नहीं कि कोई साइड इफ़ेक्ट हो। मेरे हिसाब से अगर देखा जाए तो देखिए मैं आपको जस्ट साइड वाला प्लाट भी दिखा देता हूँ, जिसमें कि अभी दो दिन हुए हैं सिर्फ, जो हर्बिसाइड अपन ने उपयोग किया था उसमें सिर्फ दो दिन हुए हैं। दो दिन में उसकी कंडीशन आप देखिए, क्योंकि इसमें क्या है कि मेटसल्फुरान को अपन ने एक एकड़ में यूज़ किया है, डेढ़ एकड़ की जगह सिर्फ एक एकड़ में ही मेटसल्फुरान को यूज़ किया है, जिसका रिजल्ट मैं आप सभी को पास से जाकर दिखा देता हूँ। सिर्फ दो दिन हुए हैं और अपने इस वाले प्लाट में चार से पाँच दिन हो गए हैं, उसके बाद भी दूधी की यह कंडीशन है अभी फ़िलहाल की कंडीशन में। उसके साथ में अगर जैसे कुछ छोटी दूधी की भी बात करें जो कि छोटी कंडीशन में है, इसमें भी मुझे कहीं कहीं ऐसा लग रहा है कि उतना ज़्यादा इफ़ेक्टिव रिजल्ट रहा नहीं है।
अब मैं आपको जस्ट साइड से दिखा देता हूँ। अब यहाँ देखिए, सिर्फ दो दिन की कंडीशन है। दो दिन में आप जो सोयाबीन है इसकी तो पूरी मुंडी लटक गई है, ये देखिए इसकी तो कंडीशन थोड़ी सी गड़बड़ है। और दूसरा घास देख लेते हैं, उसकी क्या कंडीशन है। दूसरा अगर घास की बात करें तो इसमें देखिए जो सकड़ी पत्ती घास है ये तो है ही नहीं, ज़्यादातर इसमें सोयाबीन की कंडीशन थी, तो सोयाबीन तो पूरी ख़त्म हो जाएगी। और उसके साथ में अगर दूसरा घास देखा जाए तो ये देखिए इसकी कंडीशन भी दो दिन में आप देख सकते हो क्या कंडीशन है, दो दिन में सिर्फ। अगर ये ज़्यादा दिन इसको जैसे ही लगेंगे उसके बाद ये धीरे धीरे पूरा ख़त्म हो जाएगा, जहाँ तक मुझे ऐसा लग रहा है। तो मेटसल्फुरान आपको मेरे हिसाब से अगर आप यूज़ कर रहे हैं तो मेटसल्फुरान को आपको प्रति एकड़ के हिसाब से एक पाउच को यूज़ करना है। उसके साथ में अगर आप जईमार जो कि clodinafop इसको अगर यूज़ कर रहे हैं, अगर सकड़ी पत्ती घास ज़्यादा है तो आप जो एक पैकेट है उसको पूरा प्रति एकड़ के हिसाब से यूज़ कर सकते हैं। इसके साथ में टू फोर डाई अमोनियम साल्ट की अगर बात करें तो two four di ammonium salt का अभी रिजल्ट उतना ज़्यादा नहीं मिल रहा है, क्योंकि जैसे तीस एम एल अपन ने यूज़ करा था तो उसका रिजल्ट मुझे कहीं से कहीं तक ऐसा लगा नहीं कि two four di ammonium salt का कहीं से कहीं तक कुछ रिजल्ट है, क्योंकि उसका रिजल्ट उतना प्रॉपरली दिखा नहीं है। बाकी अगर आपने चालीस एम एल या फिर उससे ज़्यादा यूज़ किया है तो उसके बारे में ज़रूर बताना, क्योंकि two four di ammonium salt क्या है कि जितना ज़्यादा आप यूज़ करोगे उतना ज़्यादा साइड इफेक्ट आपके गेहूं के ऊपर करेगी। तो इसका इस्तेमाल आपको थोड़ा सा ध्यान से ही करना है। अगर आप इससे ज़्यादा ले रहे हो तो हो सकता है कि साइड इफ़ेक्ट हो सकता है। अब ये देखिए यहाँ पर सोयाबीन की कंडीशन बिल्कुल झकाझक है, ये फूल निकाल रही है, और यहाँ पर नहीं हर जगह ये थोड़ी सी गड़बड़ है। और मैं आपको थोड़ा सा और दो तीन जगह घूम के उसके बाद फिर कंडीशन दिखाता हूँ। तो अब हम आ गए हैं हमारे इस वाले एंड पे और यहाँ पर आपको दिखाते हैं। यहाँ पर हमने एक प्रैक्टिकल और करा था, उसको दिखा देते हैं, क्योंकि यहाँ हमारे कुछ पौधे लगे हैं। तो कुछ आम के हैं, कुछ कदम का पेड़ है, येलो गुलाब है, रोज़ है। तो उसके लिए हमने क्या है कि यहाँ पर हाथ वाली जो टंकी आती है उसका उपयोग करके फिर यहाँ पे हर्बिसाइड को डलवाया था। तो यहाँ की अगर कंडीशन देखें, वैसे क्या है कि ये जो रकबा है ये पूरा नदी के जस्ट साइड वाला है, तो इधर कंकड़ पत्थर मिट्टी सारी चीज़ें आपको मिलेगी। मिट्टी की अगर बात करें तो ये कंडीशन है, ये देखिए बिल्कुल रेतीली मिट्टी है, पानी दो और ख़त्म पानी, पता ही नहीं चलता पानी गया कहाँ और आया कहाँ, समझ ही नहीं पड़ता। तो यहाँ की अगर आप कंडीशन देखोगे तो प्रति जो पंद्रह लीटर वाली जो टंकी है उसमें पंद्रह लीटर पानी के साथ में अपन ने तीस M L two four di ammonium salt को यूज़ करा। उसके साथ में मेटसल्फ्रॉन की बात करें तो प्रति एकड़ के हिसाब से एक पैकेट को डाला, एक पाउच को, और उसके साथ में जो जईमार का clodinafop का जो पाउच आता है उसका इस्तेमाल अपन ने एक टंकी में एक पाउच, आपका जो पैकेट आता है उसके अंदर आठ पाउच निकलते हैं, तो उसका जो एक पाउच आता है अंदर वाला, उस पाउच को उस टंकी में यूज़ करा। तो यहाँ की कंडीशन आप देखोगे तो यहाँ पर आपको घास पूरा निपटा हुआ मिलेगा।
ये देखिए, क्योंकि यहाँ गेहूँ से ज़्यादा घास की कंडीशन थी, लेकिन आज की तारीख में अगर आप देखोगे सेम डेट पे अपन ने डलवाया था यहाँ पर, ताकि अपना जो टंकी से स्प्रे किया है उसका इस्तेमाल इसलिए किया ताकि अपने जो पौधे हैं ये ख़त्म ना हो, ख़राब ना हो। और अगर पावर से यूज़ करते तो उसका जो धुआँ रहता उसमें ही सारे पौधे ख़त्म हो जाते, इसलिए अपन ने यहाँ टंकी से डलवा दिया। अब यहाँ की आप कंडीशन देखोगे, ये देखिए, ये घास पूरा धीरे धीरे सूख रहा है, ये कंडीशन है। हर प्रकार का घास है यहाँ पर। और जैसे कि कुछ घास मैं आपको दिखा देता हूँ सेलेक्टिव, जैसे कि सोयाबीन हो गया, उसके साथ में अपना सरसों हो गया। सरसों तो ऐसा है कि बेचारा वैसे ही ख़त्म हो जाता है, इसको मारना उतना ज़्यादा डिफ़िकल्ट नहीं है, ये तो ऑटोमेटिक बेचारा बहुत जल्दी ख़त्म होता है सरसों तो। उसके साथ में सबसे ज़्यादा डिफ़िकल्ट रहता है आपका ये दूधी, इसको अगर आपने कंट्रोल कर लिया और ये मर गई तो समझ लीजिए कि आपके सारे घास धीरे धीरे कंट्रोल हो जाएंगे। तो ये कहानी रही है। वैसे जो मोथा दोंगली वगैरह है ये हमारे इसमें तो है नहीं उतनी ज़्यादा, नहीं तो उसको भी आपको दिखाते हैं। कुछ मात्रा में जैसे सकड़ी पत्ती का ये घास है तो ये भी थोड़ा सा हल्का सा पीला हो रहा है, लेकिन हो सकता है कि धीरे धीरे ये ख़त्म हो जाए। तो ये कंडीशन है, ये मैंने आपको प्लांट की कंडीशन दिखाई है। अब आप खुद डिसाइड कर सकते हैं कि आपको कितना उपयोग करना है मेटसल्फुरान को। वैसे अगर आप मेटसल्फुरान या फिर जो भी herbicide का आपने उपयोग किया है तो आप उसका प्रॉपर एक वीडियो बनाइए, अगर आपने उपयोग करा है तो कोई सा भी, और उसका जो रिजल्ट रहा या फिर आपने जो उपयोग में लिया है उसका एक वीडियो बनाइए। उसके बाद फिर आप हमारे जो व्हाट्सअप नंबर है eight seven one eight nine eight three seven eight four, इस पर आप हमको एक वीडियो बनाकर सेंड कर सकते हैं, भेज सकते हैं, जिससे कि हमें भी पता चले कि आपने जो herbicide यूज़ करा है उसका कैसा क्या रिजल्ट मिले, और बाकी किसानों के साथ भी उसको शेयर करेंगे हम, ताकि जो बाकी किसान हैं जो कि herbicide का उपयोग करना चाहते हैं या फिर नेक्स्ट ईयर करेंगे तो वो उस चीज़ को देखकर ध्यान में रखेंगे कि अपन अगर इस प्रकार से herbicide का उपयोग करेंगे तो फसल के ऊपर कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा और बढ़िया तरीके से रिजल्ट भी मिलेगा। तो ये कंडीशन है गेहूं की भी और herbicide का जो अपन ने उपयोग करा है इसका भी। तो अभी तक गेहूं के ऊपर तो कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। अब इसका रीज़न एक ये हो सकता है कि जैसे ही अपन ने herbicide का साइड का उपयोग करा उसके दो दिन के बाद अपन ने इसमें यूरिया फूंक दिया था 40 केजी प्रति एकड़ के हिसाब से, और उसके जस्ट बाद आप देखोगे तो पानी आ गया था। तो हो सकता है कि इस कारण गेहूं के ऊपर कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं हुआ। वैसे जो मात्रा अपन ने ली है उसका तो कहीं से कहीं तक ऐसा लगता ही नहीं है गेहूं के ऊपर कोई साइड इफ़ेक्ट हुआ। गेहूं का न तो मेटसल्फुरान का, अगर आप metsulfuron का उपयोग कर रहे हैं कोई से भी कंपनी का लीजिए, इसका गेहूं के ऊपर कोई साइड इफेक्ट नहीं है। अभी तक मुझे तो कोई दिखा नहीं, अगर आपको दिखा हो तो आप कमेंट करके या फिर वीडियो बना के हमारे जो व्हाट्सअप नंबर है उस पर शेयर कर सकते हैं या फिर कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं।
अगर जई मार के बारे में बात करें तो ये सकड़ी पत्ती घास मारता है, इसका भी कोई साइड इफेक्ट नहीं है गेहूं के ऊपर, अभी तक हमें तो दिखा नहीं है इतना ज़्यादा। और अगर two four di ammonium salt की बात करें तो इसका साइड इफेक्ट ज़रूर पड़ता है गेहूं के ऊपर, तो इसका इस्तेमाल करते समय आपको विशेष रूप से ध्यान में रखना है। अगर आप आपका जो 20 लीटर या 25 लीटर वाला पंप है इसमें अगर आप इस्तेमाल कर रहे हैं तो इसका इस्तेमाल आप लगभग 40 एम एल तक कर सकते हैं। इसके अगर ज़्यादा आप इस्तेमाल कर रहे हैं तो आप एक पंप में या फिर एक आध पावर में थोड़ी बहुत जगह में आप इस्तेमाल करके देखें। आप इस प्रकार से भी प्रैक्टिकल कर सकते हैं। आप जो टू फोर डाई अमोनियम साल्ट है उसको एक पंप में पचास एम एल यूज़ कर सकते हैं, एक पंप में चालीस एम एल यूज़ कर सकते हैं, तीस एम एल तो हमने यूज़ कर ही ली है, उसका आपको दिखाई दिया है। तो आप बीस लीटर वाले पंप से अगर इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसके हिसाब से आपको चालीस एम एल लेना है। सीधी सी कहानी है, एक लीटर पानी में दो एम एल आपको उपयोग में लेना है। ये कहानी रही है, बाकी आप कमेंट करके ज़रूर बताना।